खैर दोस्तों, welcome back to our channel Money Solution. आप लोगों को पता है कि आज से नया फाइनेंशियल ईयर इधर स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ पर हमें अपनी जो इन्वेस्टिंग की जो जर्नी है ना उसको भी इधर है ना नए सिरे से स्टार्ट करने की यहाँ पर जरूरत महसूस हो रही है। आप लोगों को पता है कि जो कंपनी अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है उनको हमें अपने पोर्टफोलियो से है ना इधर आउट करना और अच्छी कंपनियां इधर ऐड करने। तो यहाँ पर मैं कंपनियों के टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस देख रहा था, तो एक कंपनी मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छी लगी, तो मुझे भी लगा कि भैया वीडियो के थ्रू है ना इसका जो पूरा टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस है ना इधर आपके सामने कवर करें। उस दोस्तों कंपनी को हम ऑलरेडी पहले भी कवर कर चुके हैं, उसका नाम है SALASar TECHNO ENGINEERING LIMITED। यहां पर SALASar TECHNO ENGINEERING LIMITED और Rail Vikas Nigam Ltd के ज्वाइंट वेंचर ने जो बड़ा ऑर्डर प्राप्त किया उसको भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। साथ में दोस्तों जो कंपनी जो स्टील स्ट्रक्चर है, यहाँ पर जो रेलवे सेक्टर है, साथ में यहाँ पर दोस्तों जो टेलीकॉम सेक्टर को अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रही है, अपने प्रोडक्ट डिलीवरी कर रही है, उसके बारे में इधर हम चर्चा करेंगे। इसके लिए लेकर चलता हूं मैं अपने लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर और हर एक पॉइंट इधर बारीकी से क्लियर करते हैं। तो चलिए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। दोस्तों SALASar TECHNO ENGINEERING LIMITED company का जो मार्केट प्राइस अभी चल रहा है वो बीस रुपए। यहाँ पर मार्केट कैप इसका पहुंच गया तीन हजार एक सौ सत्तावन करोड़ रुपए। इसका जो हाई है वो चौंतीस रुपए का बनाया था। इसकी स्टॉक का पी सिक्सटी वन है जो स्लाइटली थोड़ा सा हाई है। बुक वैल्यू इसकी दो रुपए चौसठ पैसे, फेस वैल्यू कंपनी के स्टॉक इधर एक रुपए। सबसे पहले तो इधर दोस्तों बड़ी अपडेट यहां पर आई है कि Rail Vikas Nigam Ltd और यहां पर SALASar TECHNO ENGINEERING LIMITED की जो ज्वाइंट वेंचर है उन्होंने एक बड़ा ऑर्डर है ना अपने नाम कर लिया। दोस्तों ये ऑर्डर है ना एक इंटरनेशनल ऑर्डर है और यहां पर अगर इसकी आप वैल्यूएशन देखोगे तो साठ करोड़ रुपए से ज्यादा का एक बड़ा ऑर्डर है, जिसको अठारह महीने के अंदर कंपनी ने इधर जो ज्वाइंट वेंचर है कि भैया इसको हम कंप्लीशन की जो डेट है ना यहां पर दिया है। यहां पर जो है ना दोस्तों जो इनका ज्वाइंट वेंचर है SALASar TECHNO ENGINEERING LIMITED और Rail Vikas Nigam Ltd का, यहां पर अगर आप लोग देखोगे इन्होंने यहां पर एनर्जी डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड जो कि उसके लिए वर्क करेंगे। यहां पर plant design supply and installation of पैंतालीस किलोमीटर से ज्यादा दोस्तों एक सौ दस केवी जो कि डबल सर्किट जो रूरार का जो कि हेवी जो ट्रांसमिशन लाइन है ना उसका दोस्तों जो बड़ा ऑर्डर है यहाँ पर मिला, कंपनी इसको बहुत ही जल्दी फुलफिलमेंट करने वाली है। यहाँ पर अगर हम ऑर्डर की जो पूरी डिटेल देखें तो दोस्तों जो ये नेम ऑफ एंटिटी है उसका है एनर्जी डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन लिमिटेड, जिसको शॉर्ट फॉर्म में ईडीसीएल बोलते हैं। ये जनरल कॉन्ट्रैक्ट रहेगा और जो इंटरनेशनल दोस्तों जो एंटिटी है ना उसका ये ऑर्डर रहेगा। यहाँ पर कंपनी देखिए जो plant design and supply inter जो है ना इंस्टॉलेशन है कि 45.8 किलोमीटर का यहाँ पर जो 110 केवीए की डबल सर्किट जो लाइन है, जो ट्रांसमिशन लाइन है उसको कंपनी है ना इधर जो है ना भैया उसको कंप्लीट करेगी, जो कि इंटरनेशनल ऑर्डर और साथ में यहाँ पर 18 महीने का कंपनी ने इधर जो ऑर्डर को एग्जीक्यूट करने का यहाँ पर टाइम दिया गया है। अगर हम कॉस्ट ऑफ वर्क की टोटल वैल्यूएशन देखते हैं तो यहाँ पर देखिए इकहत्तर लाख बावन हजार दो सौ छत्तीस पॉइंट फाइव नाइन जो यूएसडीटी यूएसडी है, यानी कि जो डॉलर है उसके अंदर ये ऑर्डर अगर आप इसको इंडियन रुपीज में कैलकुलेट करेंगे तो अप्रोक्सीमेटली आपको साठ करोड़ रुपए के आसपास दिखाई देगा। अगर हम दोस्तों जो ये ज्वाइंट वेंचर है अगर इनके अंदर शेयर होल्डिंग देखते हैं तो SALASar TECHNO ENGINEERING LIMITED की यहाँ पर इक्यावन है और Rail Vikas Nigam Ltd की यहाँ पर 49% के आसपास दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखो दोस्तों इन ज्वाइंट वेंचर के द्वारा कंपनी ने ना इंटरनेशनल लेवल के ऊपर भी अपनी जो साख है मजबूत की है और यहाँ पर दोस्तों एक अप्रोक्सीमेटली है ना एक बड़ा ऑर्डर इंटरनेशनल लेवल के ऊपर अगर हम बात करते हैं इस ऑर्डर की, यहाँ पर दोस्तों जो है ना सेंट्रल अफ्रीका जो कि रवांडा दोस्तों उधर की तरफ से है ना ये बड़ा ऑर्डर मिला है और जिसको जो है ना फुलफिलमेंट है ऑर्डर की बहुत ही जल्दी करने वाली है। और यहाँ पर एक बड़ा ऑर्डर अप्रोक्सीमेटली 60 करोड़ रुपए से ज्यादा कंपनी ने यहाँ पर अपने नाम कर लिया। इस ऑर्डर की दोस्तों जो अपडेट्स है आपको और भी दोस्तों जो न्यूज चैनल्स है साथ में यहाँ पर दोस्तों जो आर्टिकल है देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर देख सकते हो कि Rail Vikas Nigam Ltd और SALASar का जो ज्वाइंट वेंचर के द्वारा 60 करोड़ रुपए का एक बड़ा order transmission project in Central Africa वहां से मिला है, जो है ना आप इधर नेट पर जाकर भी इधर पढ़ सकते हो। और यहाँ पर देख सकते हो कि आप जो है ना 7.152 जो मिलियन इक्विवेलेंट रहेंगे यहाँ पर दोस्तों पाँच सौ छियानवे पॉइंट टू वन मिलियन रुपीज जो कि इंडियन में अगर देखते हैं तो 60 करोड़ रुपए के आसपास है और जिसको बहुत ही जल्दी कंपनी फुलफिलमेंट यहां पर करने वाली है। अगर हम दोस्तों प्राइस एक्शन मूवमेंट देखते हैं तो यहां पर देखिए जो है ना इसका रेजिस्टेंस देखते हैं तो सत्ताईस रुपए का जो लेवल टच करके यहां पर Salasar Techno Engineering Limited downward आया था और यहां पर देख सकते हैं कि अठारह रुपए नब्बे पैसे का एक है ना इसने है ना स्ट्रॉन्ग जो है ना अपना भैया सपोर्ट बनाया। उसके बाद यहाँ पर आपको जो एमएसीडी क्रॉसओवर है एक बुलिश मोमेंटम दिखाई दे रहा है और साथ में अगर आप इसका प्राइस एक्शन मूवमेंट यहाँ पर देख सकते हो कि उन्नीस रुपए या बीस रुपए के आसपास जो ट्रेड करा है तो यहाँ पर हम अपनी जो एंट्री बना सकते हैं। और अगर हम लेवल की बात करते हैं जो इसने बावन वीक का जो हाई लेवल बना था उसको ब्रेक करके है ना कंपनी और भी आगे है ना भैया अपना प्राइस एक्शन मूवमेंट स्ट्रॉन्ग दिखा सकते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों इन्वेस्टिंग की तो इस लेवल के ऊपर हम अपनी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, लेकिन मैं कोई सभी सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूं। आप अपने खुद के टेक्निकल फंडामेंटल एनालिसिस के बेस के ऊपर यहां पर है ना इसको अपने पोर्टफोलियो में भैया जगह दे सकते हो। SALASar Techno Engineering Ltd के बारे में कोई कमेंट है तो कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।